जनतादल युनाइटेड और राष्टिये जनतादल के गड़ बंदन के बाद ये कहा जा रहा है कि दोनों पार्टी के नेताओं के बीच इस्तिती सही नहीं है जद्यू के नेता भी लगातार नराज है नितीश कुमार के इस रवये की वज़ा से और अब खबर निकल कर सामने आ रही है कि आपस में जनतादल युनाइटेड के नेता भीड गए है दरसल जूते चपल, बेंच, कुर्सियां चलने लगी है जनतादल युनाइटेड के चुनाओं में जद्यू के जिला ध्यक्षों की चुनाओं हो रही है और ऐसे में छापड़ा चे तस्वीरे निकल कर सामने आ रही है मुखमंत्री नितीश कुमार और राष्टिया ध्यक्ष ललन सिंग के नेत्रित में ये काम किया जा रहा है पार्टी को मजबूत बनाने मजबूती पडान करने के लिए टीम का निर्मान किया जा रहा है और इसी बीच खबर ये है कि छापड़ा में जन्रताजल उनाइटेट के जो नेता है आपस में बिड़ गए है और जद्यू जिलादेक्ष पड़ बात नहीं बनी है नाहीं समती बन पाई है 16 परत्यासियों के बीच एक भी परत्यासि को जिलादेक्ष नहीं चुना गया है हंगामे के बीच जिलादेक्ष का चुनावा धूरा रहा और अब मुक्वंद्री नितीश कुमार को लिष्ट भेलती गई है अंतिम फैसला सियर नितीश करेंगे दरसल जद्यू के अंदर मत्मेदों की सर्चा पुरानी है जद्यू के निता एक दूसरे पर छीटा कसी एक दूसरे पर बयान बाजी और सारी चीज़े कर रहे है लेकिन इसी बीच खबर यह है कि ललन सिंग के गुट के जो लोग है वो चाहते है कि उनका प्रभाव बिहार कमीटी में हो उपेंद्र कुस्वाह के गुट के जो लोग है वो चाहते है कि उनका प्रभाव ज्यादा हो और इसी बात को लेकर अन्मन की स्थिती बनी और जो ज जदिव के जिलाद्यक्ष के चुनाव में भारी अंगामा वुआ है लरन सिंग और उपेंदर कुषवा के जो समर्तक है यह यू कहे तो जदिव के और भी बड़े नेता के जो समर्तक है वो आपस में भीड़ चुके हैं जिलाद्यक्ष पद को लेकर और यही वो बज़ा है कि मुखमंत्री नितीश कुमार जपास अब लेटर भेज दिया गया है मुखमंत्री फैसला करेंगे नितीश फैसला करेंगे कि इन नेताओं के साथ करना क्या है कौन जिला देक्स बनेगा और कौन जिला कमिटी का सदस रहेगा इनी सभी चीजों को लेकर जदिव में अब सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है इस बात की चर्चाद तेज हो गई है जदिव नेता लगतार दावा कर रहे है जदिव नेता लगतार इस बात पर हामिज दता रहे है कि नितीश कुमार को आगे बढ़ाना है जदिव को मिल जूनकर काम करना होगा लेकिन अब छपड़ा में कुश्वाहा और लरन समर्थक आपस में भीड़ गया है जूते चपल कुर्सिया बेंच भी चलने लगी है तो ज्वाइन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद